आज हम ये वालकूं टॉट मैं चैनल तो आज हम रिलमी 5 प्रो को कमपेर करेंगे शाउमी के एमाई एथरी के साथ तो चलिए शुरू करते हैं तो गाई सबसे पहले हम दोने ही फोन की डिस्प्ले के बारे मात करेंगे रिल्मी 5 प्रोग की बात करें तो इसमें आपको 6.3 इंच का फुल एच्टी प्लेश डिस्प्लेश देखने को मिलता है इसमें आपको Corning Gorilla Glass 5 की प्रेक्शन दी जाती है तो गाईस इसके बाद हम बात करते हैं प्रोसेसर की रिल्मी 5 प्रोग में आपको Qualcomm Snapdragon 712 का प्रोसेसर देखने को मिलता है जो कि 10 नैनोमेटर पर बेज़ जाए और इसके GPU की बात की जाए तो इसमें आपको इसमें आपको इसमें बात करते हैं दोनों स्मार्टफॉन के कैमरा सी रिल्मी 5 प्रो में आपको Quad Camera देखने को मिल जाएगा इसमें आपको 48 Megapixel का में कैमरा प्लस 8 Megapixel का Ultra Wide प्लस 2 Megapixel का Micro Camera और Depth Sensor देखने को मिलता है और दूसरी तरफ बात करें Xiaomi के Mi A3 की तो इसमें आपको AAA camera देखने को मिल जाएगा 48 Megapixel का में प्लस 8 Megapixel Ultra Wide प्लस 2 Megapixel का Depth Sensor अगर Front Camera की बात की जाए तो Realme 5 Pro में आपको 60 Megapixel का Front Camera देखने को मिल जाता है और वो Xiaomi की बात करें तो इसमें आपको 32 Megapixel का Front Camera देखने को मिलता है इनके Storage रैम की तो Realme 5 Pro में आपको 64GB प्लस 4GB RAM और 6GB RAM का Option मिलता है और 128GB Storage प्लस 8GB RAM वाला Option भी मिलता है इसे आप Expand भी कर सकते हैं अप्टू 256GB तक और दूसरी तब बात करें MI A3 की तो इसमें आपको 64GB Storage प्लस 4GB RAM और 128GB Storage प्लस 4GB RAM और एक Option और मिलता है 128GB प्लस 6GB RAM वाला और इसमें आपको इसे भी आप Micro XT Card के दोरा Expand कर सकते हैं अप्टू 256GB तक इसमार्टफोन की बैटरी की बात की जाए तो Realme 5 Pro में आपको 4035MH की बैटरी देखने को मिल जाती है जो कि 20W Fast Charging को स्पोर्ट करती है यह 30 मिरन में 50% को चार्ज करता है और दूसरी तर बात की जाए Xiaomi के फोन की तो इसमें आपको 4030MH की बैटरी देखने को मिलती है जो कि 18 वर्ट फार चार्टिंग स्पोर्ट करता है